हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। सबसे पहले तो आप सभी परिवारजनों को दोस्तों महाशिवरात्रि की बहुत सारी शुभकामनाएं। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 8 मार्च के महत्वपूर्ण Current affairs की। 8 मार्च का दिन वैसे ही खास होता है, इस बार महाशिवरात्रि का पर्व है तो और भी ज्यादा खास हो गया। 8 मार्च को आप सबको पता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। तो इस वीडियो को देख रही सभी महिलाओं को भी हैप्पी वीमेंस डे। 8 मार्च के Current affairs को हम लोग शुरू करेंगे, लेकिन 7 मार्च का एक मिनट में रिवीजन पहले कर लेते हैं, जिससे भूलो ना आप पिछला Current affairs. तो कल हम लोगों ने बात किया था कि इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना शुरुआत किया है हिमाचल प्रदेश ने। केई पन्योर ये 26वां जिला बन गया है अरुणाचल प्रदेश का। हंगरी के नए राष्ट्रपति बन गए हैं तामस सुलयोक। इसके अलावा भारत सरकार ने डाक मतदान के लिए न्यूनतम आयु सीमा बढ़ा करके 85 वर्ष कर दी है, पहले 80 साल थी। भारत का पहला dolphin research centre Patna Bihar में खोला गया और अभी झारखंड राज्य ने विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना शुरू की है। यूएसजीए के प्रतिष्ठित बॉब जोन्स पुरस्कार से सम्मानित किए गए टाइगर वुड्स और पीएम मोदी जी ने कोलकाता में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया है। अभी हाल ही में केरल में भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है और पद्म पुरस्कार, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित अरुण शर्मा जी का निधन हो गया है। ये पुरातत्वविद थे। ये टॉप 10 Current affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है एक मिनट में क्विकली रिवीजन। अब हम लोग बात करेंगे आज की Current affairs की। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024, इसकी थीम क्या है? पहला क्वेश्चन दिवस से और दिवस में सबसे महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को आप सबको पता है मनाया जाता है। तो 8 मार्च को ये जो इस बार मनाया जा रहा है, इसकी थीम क्या है? इस बार की थीम है इंस्पायर इंक्लूजन। क्या है? इंस्पायर इंक्लूजन। तो इंटरनेशनल विमेन डे 2024 ये इस थीम के साथ मनाया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस दोस्तों हमारे समाज में, हमारे विश्व में, दुनिया भर में महिलाओं के योगदान को ध्यान में रखते हुए इनके योगदान को महत्व देने के लिए, साथ ही साथ विमेन सिक्योरिटी, विमेन एम्पावरमेंट, इन सब चीजों की बात की जाती है इस दिन। तो पूरे विश्व में ये मनाया जाता है इंटरनेशनल विमेंस डे 8 मार्च को। क्लियर है? अच्छा, ये तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हुआ। राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाते हैं? 13 फरवरी को मनाते हैं, जब सरोजनी नायडू जी की जयंती होती है। बताया था ना पिछले महीने आपको। चलिए, तो यहाँ पर इस बार की थीम याद रखिएगा। थीम बहुत छोटी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Theme very very most important. 1911 से ये दिवस मनाया जाना शुरू हुआ था। ये मार्च महीने के अभी तक आए हुए महत्वपूर्ण दिवस हैं, इनको हम लोग रिकॉल करेंगे। 1 मार्च को जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे मनाया गया। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस, 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया। अगला, मार्च 2024 में किस राज्य में पहले जनरेटिव एआई शिक्षक आयरिस को लॉन्च किया गया? ये पहला जनरेटिव एआई टीचर है आयरिस, लेडी टीचर है और इसको अभी केरला ने इंट्रोड्यूस किया है। केरल में इंट्रोड्यूस किया गया है। ये एआई शिक्षक है, एआई जनरेटिव। देखो जनरेटिव एआई मतलब कि वो लगातार सीख रहा है, लगातार उस पर सुधार किया जा रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड पर वो इक्विपमेंट है। तो ये रोबोटिक टाइप का है और टीचर हैं ये और ये बच्चों को पढ़ाएंगी। ये तीन लैंग्वेज में पढ़ाने की क्षमता रखती हैं, मतलब इनको ये जो नाम है आयरिस नाम है, इसको दिया गया है, नाम याद रखना है, नाम पूछा जाएगा आपसे। तो आयरिस नाम की ये जो टीचर हैं ये तीन भाषाओं में बच्चों को पढ़ा सकती हैं, जनरेटिव एआई के थ्रू ये बनाई गई हैं, ठीक है। तो रोबोटिक ये होंगी। आपको अगर याद हो तो कुछ दिन पहले मैंने बताया था लीसा के बारे में। लीसा जो है ये एआई यानी artificial intelligence based news anchor थी और ये भारत में पहली बार ओडिया टीवी ने लॉन्च किया था। ओडिया टीवी जो है एक न्यूज चैनल है ओडिशा में, तो उसने लीसा नाम का एआई न्यूज एंकर लॉन्च किया था, ये आपको ध्यान रखना है। और अभी आयरिस नाम का एआई शिक्षक टीचर लॉन्च किया गया है, ठीक है ना। चलिए केरल आया है, केरल से रिलेटेड Current affairs देखेंगे, फिर स्टैटिक की बात करेंगे। तो केरल में देखिए मछली की आबादी बढ़ाने के लिए कृत्रिम चट्टानों की अभी परियोजना शुरू की गई। इसके अलावा अभी मैंने ओटीटी के बारे में बताया ही, कल ही बताया, over the top government operated, Bharat में पहला ऐसा राज्य है जो गवर्नमेंट का ओटीटी प्लेटफॉर्म खुद का शुरू किया गया है। एंटीबायोटिक दवाओं के दुरुपयोग को नियंत्रित करने के लिए ऑपरेशन अमृत शुरू किया गया। क्लासिक इंपीरियल का शुभारंभ, लग्जरी जहाज है ये, इसे लॉन्च किया गया। ग्लोबल रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड प्राप्त किया इसने। धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए बहुभाषी माइक्रोसाइट इसने लॉन्च किया। हॉल मार्किंग केंद्र बनाने वाला हर एक जिले में ये पहला राज्य बना। सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामलों में भी ये शीर्ष पर है और पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड स्कूल की शुरुआत भी इसी ने की है। देखो एआई स्कूल और एआई टीचर दोनों केरल से, ठीक है ना। इसके अलावा ओणम उत्सव के लिए पुस्तक किट लॉन्च किया, नेहरू ट्रॉफी नौका दौड़ का उनहत्तरवां संस्करण हुआ। एक के फोन मैंने आपको कल बताया था, के फोन यानी कि केरला फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क, ये केरल की खुद की इंटरनेट सेवा है। तो खुद की इंटरनेट सेवा प्रोवाइड करने वाला भी पहला राज्य या कहीं इकलौता राज्य भारत में केरल है। ये रही english ट्रांसलेशन इसी चीज का, तो आप english वाले स्टूडेंट स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके बाद अगर हम लोग केरल की बात करें, केरल से स्टैटिक्स की बात करें, तो केरल अगर आप मैप में देखोगे तो यहाँ पर है, दक्षिण भारतीय राज्य है केरल। अपना बॉर्डर ये ऊपर कर्नाटक से और इधर तमिलनाडु से लगाता है। यहाँ पर इडुक्की वन्यजीव अभ्यारण्य है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है, ये बहुत पूछा जाता है एग्जाम्स में। साइलेंट वैली नेशनल पार्क और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है, तो ये नेशनल पार्क है यहाँ पर असम में, सॉरी केरल में। पलक्कड़ दर्रा है यहाँ पर, थामासोरी है, पालघाट दर्रा भी यहीं पर है।
कथकली, मोहिनीअट्टम, कालीअट्टम ये प्रमुख यहाँ के शास्त्रीय नृत्य हैं। चौदह जिले हैं, 140 विधानसभा में यहाँ से सीटें हैं और लोकसभा में 20, राज्यसभा में 9 सीट यहाँ से जाती है। पिनराई विजयन जी सीपीआईएम पार्टी से यहाँ के सीएम हैं और आरिफ मोहम्मद खान जी यहाँ के गवर्नर हैं। क्लियर है ना? राजधानी तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम से याद रखना, अभी यहीं पर वैश्विक आयुर्वेद सम्मेलन आयोजित हुआ था। अच्छा, एक और जरूरी बात, देखो टेक्स्ट बुक का दोस्तों एक बिगेस्ट प्राइस ड्रॉप देखने को मिला हुआ है महाशिवरात्रि के अवसर पर। अभी अगर आप ईयरली टेक्स्ट बुक पास लेते हो तो दो सौ उन्नीस रुपए में मिल जाएगा। अगर टेक्स्ट बुक पास प्रो लेते हो तो वो आपको 307 में मिलेगा और अगर mjt कूपन कोड यूज करते हो तो 12% का और डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो बहुत ही सुनहरा अवसर है। देखो ऑफर्स वगैरह समय समय पर आते हैं जब, तो उनका आपको लाभ उठाना जरूर चाहिए, है ना। तो आप इसका लाभ उठाइए। अगर आप कोई मॉक टेस्ट वगैरह सॉल्व करना चाहते हैं किसी भी एग्जाम्स का, तो आप मॉक टेस्ट जो है यहाँ से बेहतर तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जाकर के इसका फायदा उठाएंगे। अगला क्वेश्चन, किस देश के भारतीय उच्चायोग में चलो इंडिया ग्लोबल डायस्पोरा अभियान लॉन्च किया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों बांग्लादेश में जो भारतीय उच्चायुक्त है, और देखो क्या होता है, मैंने आपको बताया भी है, जो कॉमनवेल्थ नेशंस के हिस्सा है वहां पर उच्चायोग होता है, बाकी जगहों पर दूतावास होता है। तो चूंकि भारत से ही ये अलग हुआ है, बांग्लादेश जानते ही हो आप, भारत पाकिस्तान ये बांग्लादेश सब एक ही थे पहले, और इन सब पर ब्रिटेन का कभी न कभी राज था। जहां जहां पर ब्रिटेन का कभी न कभी राज रहा होगा, वो सभी देश, लगभग लगभग सभी देश वो एक संगठन बनाए हुए, उस संगठन का नाम है कॉमनवेल्थ। उस कॉमनवेल्थ का जो हिस्सा है वहां पर उच्चायोग होते हैं और वहां पर जो सबसे बड़े हाई कमिश्नर नियुक्त किए जाते हैं उन्हें उच्चायुक्त कहते हैं, हाई कमिश्नर कहते हैं। बाकी जगहों पर राजदूत नियुक्त किए जाते हैं और वहां पर दूतावास होता है, एम्बेसी जिसे कहते हो आप, ठीक है। नाम बदला है, बाकी काम वही है सब। तो फिलहाल भारतीय उच्चायोग जो बांग्लादेश में है वहां पर चलो इंडिया ग्लोबल डायस्पोरा अभियान लॉन्च किया गया है। अब इस अभियान के बारे में समझो, अब तक तो आपने दूतावास और उच्चायोग के बारे में समझा। देखो ये जो शुरू किया गया है, ये पीएम मोदी जी ने एक इनिशिएटिव लिया है, अभी कुछ दिन पहले ही उन्होंने अनाउंस किया था, भारतीय टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए, इंडिया में टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए इन्होंने एक रिक्वेस्ट करी थी कि जितने लोग भी हमारे जो प्रवासी भाईजन हैं, प्रवासी बोले तो जो भारत के हैं और दूसरे देशों में रहते हैं, उनसे इन्होंने रिक्वेस्ट करी थी कि आप जो पांच अप्रवासी हैं जो भारत के, मतलब जो भारत से जिनका रिलेशन नहीं है, उन पांच अपने साथियों को वहां से लेकर के आओ और बोलो उनको कि आ करके एक बार भैया भारत घूम जाओ, भारत में इतनी इतनी चीजें हैं, ये सब हैं। तो इससे क्या होगा, अगर हर एक प्रवासी सोच लेगा ऐसा और वो ठान लेगा कि चलो हम आने वाले एक साल में, आने वाले दो साल में पांच ऐसे लोगों को लेकर के आएंगे, इंडिया घुमाएंगे, तो फिर सोचो इकोनॉमी कितनी बूस्ट होगी, है ना। तो ये टूरिज्म का, को बढ़ावा देने के लिए किया गया है। साथ ही साथ वो लोग जाएंगे जब तो फिर उनके भी रिलेटिव आना चाहेंगे या उनके भी यार दोस्त आना चाहेंगे, तो यही यही मकसद से ये कैंपेन शुरू किया गया है, ठीक है ना। तो पीएम मोदी जी की वैश्विक पहल का हिस्सा है जिसमें उन्होंने भारतीय प्रवासियों से पांच गैर भारतीय मित्रों को आमंत्रित करके भारत में घुमाने या कहें पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किया था, ठीक है। समझ में आई बात। इस कार्यक्रम में जो बांग्लादेश में हुआ उसमें जो बांग्लादेश में भारत के उच्चायुक्त हैं, कौन है? प्रणय वर्मा, इन्होंने इसकी मेजबानी की। तो ये नाम आपको याद रखना है, बांग्लादेश में भारत के उच्चायुक्त कौन है? प्रणय वर्मा। हाल ही में आयोजित राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में प्रथम पुरस्कार किसने जीता? बांग्लादेश के प्रधानमंत्री तो पता है ना, शेख हसीना, मुद्रा टका होती है, राजधानी ढाका होती है, इसको तो बताने की जरूरत नहीं है। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में प्रथम पुरस्कार किसने जीता है? तो इसको जीत लिया है यतिन भास्कर दुग्गल ने। यतिन भास्कर दुग्गल। देखो अभी राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव आयोजित हुआ, यानी कि जो सबसे युवा संसद हैं उनमें कौन बढ़िया बढ़िया किया है काम, इसको लेकर के एक आयोजन करके पुरस्कृत किया गया। तीन पुरस्कार दिए गए, मतलब प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी, तृतीय। तो प्रथम श्रेणी में ये दुग्गल साहब जो है ये अवार्ड जीते हैं, बहुत ही युवा सांसद है, हरियाणा के रहने वाले हैं। तो प्रथम प्राइज इनको मिला है यतिन भास्कर दुग्गल को, सेकंड प्राइज मिला है वैष्णा पिचई को जो कि तमिलनाडु से हैं, थर्ड प्राइज मिला है कनिष्क शर्मा को राजस्थान से। उद्देश्य यही था जिससे जो वर्तमान लोकतंत्र है, वर्तमान जो संसद भवन है, इसमें युवा लोग आए, युवा प्रतिभाएं आए और वो लोग अपनी युवा सोच के साथ नई टेक्नोलॉजी, नई सोच और नए वर्तमान में क्या चल रहा है चीजें, उस धारणा के साथ आए जिसमें भारत के लोकतंत्र में सुधार देखने को मिले अभूतपूर्व। क्योंकि जो को जो पुराने ख्यालात वाले होंगे वो कम रिस्की होंगे, बहुत ही सिक्योर चलने वाले होंगे, उनकी आ, समझ लो धारणाएं या बहुत सारी चीजें होती है, अंतर देखने मिलता ही है भाई। और जो युवा होते हैं, युवा संसद होते हैं या युवा नेता, युवा लीडर होंगे, वो थोड़ा अग्रेसिव सोच के होंगे, थोड़ा रिस्की होंगे, थोड़ा मॉडर्न में दुनिया कहाँ जा रही है, कितनी तेजी से आगे बढ़ रही है, उन सबको लेकर के अपनी बात उठाएंगे संसद में और इस पर लेकर के बिल वगैरह पर चर्चा करेंगे। इन सबको देखने के लिए यानी युवा मामले और खेल मंत्रालय ने ऐसी चीजों को बढ़ावा देने के लिए किया हुआ है, ठीक है ना। कहानी बहुत हो गई, मेन फैक्ट क्या है आपको ध्यान रखना है, राष्ट्रीय सेवा योजना एनएसएस और नेहरू युवा केंद्र संगठन एनवाईकेएस, इनके सहयोग से युवा मामले और खेल मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया गया है। ये पूछा जाएगा आपसे, ठीक है ना। ये तीन फैक्ट याद रखना। और अब पुरस्कार सम्मान का रिवीजन करते हैं। पिछले दिनों में कौन कौन से पुरस्कार सम्मान दिए गए, वैसे पुरस्कार सम्मान पर अब टॉपिक वाइज में अगली वीडियो आने वाली है। पहले तो योजना का आ, की वीडियो आएगी, उसके बाद इसकी वीडियो आएगी, ठीक है ना। जैसे कि मैंने आपको बताया है टॉपिक वाइज Current affairs चल रहा है, तो उसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए हम लोग योजनाओं को पढ़ेंगे, उसके बाद पुरस्कार सम्मान का नंबर आएगा। तो यहाँ पर देखिए, महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से अभी प्रदीप महाजन जी को सम्मानित किया गया। प्रदीप महाजन 2024 के लिए सम्मानित किए गए हैं महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से।
और 2024 का रोमन रोलैंड पुस्तक पुरस्कार पंकज कुमार चटर्जी को मिला। नाइटहुड की उपाधि सुनील मित्तल को मिली। फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान शशि थरूर को मिला। केपीपी नाम्बियार पुरस्कार सोमनाथ जी को मिला। नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2024 नीमहंस संस्था को मिला। लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्यारेलाल शर्मा को मिला और भारत रत्न मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये पांच व्यक्तियों को इस बार सम्मानित किया जा रहा है, जिनमें से चार को मरणोपरांत दिया जा रहा है। पीवी नरसिम्हा राव, चौधरी चरण सिंह, एम एस स्वामीनाथन, कर्पूरी ठाकुर, इन चारों को मरणोपरांत दिया जा रहा है और लाल कृष्ण आडवाणी को भी दिया जाएगा। रंजन गोगोई जी को असम वैभव रत्न मिला है और प्रोफेसर एंड्रियन क्रूज को order of the British Empire से सम्मानित किया गया। वहीं वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचार्य को नृत्य कलानिधि पुरस्कार मिला है। ये चीजें मैं अक्सर रिवीजन करवाता रहता हूं, तो इसलिए आप बार-बार अगर रेगुलर वीडियो देखते रहोगे तो सारी चीजें याद हो जाएंगी और आपको याद करते रहना। नीचे नीचे एक एक लाइन हटती जाती है, ऊपर ऊपर एक एक लाइन जोड़ती जाती है, तो कम से कम आप दस दस बारह बारह बार कम से कम आप पढ़ते हो चीजों को, तो ये आपका अच्छा तरीका है, याद हो जाएगा आपको अच्छे से, ठीक है। बस आपको रेगुलरिटी मेंटेन करनी होगी, है ना। यहाँ पीडीएफ जब दी जाएगी तो इसको आप आराम से पढ़ लेना, english वाले भी। मार्च 2024 में आयोजित यूईएफए महिला राष्ट्र लीग, महिला राष्ट्र लीग किसने जीता? इसको जीत लिया है स्पेन ने। स्पेन दोस्तों एक यूरोपियन देश है और वहीं स्पेन में ही आयोजित हुआ था यूईएफए का महिला राष्ट्र लीग या कहें विमेंस नेशंस लीग। ये फुटबॉल का एक टूर्नामेंट होता है, फुटबॉल का एक टूर्नामेंट होता है फुटबॉल का, और इसमें स्पेन ने फ्रांस को हरा दिया है। स्पेन की महिला टीम ने फ्रांस को 2-0 से हरा करके ये खिताब जीत लिया है। अच्छा, स्पेन ने ये खिताब पहली बार जीता हुआ है, तो ये और इम्पोर्टेंट बन जाता है क्योंकि इनका ये पहला खिताब है। पहला खिताब तो है ही, साथ ही साथ पहली बार ही इनकी टीम ने फ्रांस की टीम को हराया हुआ है। मतलब फ्रांस की टीम काफी मजबूत टीम है, ये टीम काफी कमजोर की टीम मानी जाती थी अब तक, लेकिन पहली बार इसने क्या किया है, फ्रांस को हरा करके ये खिताब जीत लिया है। तो सेविले स्पेन में आयोजित किया गया था, सीनियर महिला फुटबॉल में फ्रांस को इसने हराया हुआ है। अगला, अच्छा जब फुटबॉल की बात आए तो याद रखना FIFA world cup, FIFA world cup 2022 वाला अर्जेंटीना में ने जीता है उसको, और आयोजित कहाँ हुआ था 2022 का, तो आप बताओगे कहाँ पर हुआ था 2022 का? चलो बताओ कमेंट करके 2022 का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था। 2026 में कहाँ होगा? तो मैंने आपको तीन देश बताए हुए हैं, यूएसए, कनाडा और मैक्सिको, ठीक है ना। तो ये नॉर्थ अमेरिका के तीन देश हैं, नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट के। इसके अलावा अभी फीफा ने रैंकिंग जारी की थी जिसमें भारत की जो टीम है वो 117वें स्थान पर पहुंच गई थी, है ना। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने वर्ष 2022 और 2023 के लिए कुल कितने कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किए? अभी हाल ही में दोस्तों राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने 2022 और 2023 के लिए यानी दो वर्षों के लिए 94 कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किया है। संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार एक प्रेस्टिजियस अवार्ड होता है। तो यहाँ पर आप देखोगे आर्टिकल है आपके सामने और चौरानवे कलाकारों को दिया गया है 2022-2023 के लिए। इसमें संगीत, नृत्य, नाटक, लोक, आदिवासी कला, कठपुतली और इससे संबंधित थिएटर आर्टिस्ट को दिया गया है ये अवार्ड। क्लियर है? विनायक खडेकर और आर विश्वेश्वरन सहित सात प्रतिष्ठित कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप भी मिला है। तो सात को संगीत संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप और चौरानवे को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला है। अगला, किस स्पेस एजेंसी ने मीथेन गैस को ट्रैक करने के लिए मीथेन सेट लॉन्च किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। मीथेन सेट लॉन्च किया गया है अभी स्पेस एक्स के द्वारा। देखो स्पेस एक्स जब भी जो करता है ना, बिल्कुल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करता है। एलन मस्क की कंपनी है स्पेस एक्स, इसने मीथेन सेट लॉन्च किया है। मीथेन सेट दुनिया में ऐसा पहले, पहली बार हो रहा है जो मीथेन गैस को ट्रैक करने के लिए लॉन्च किया गया है। इसका मकसद आप समझिए, ये पृथ्वी का, धरती का एक दिन में पंद्रह चक्कर लगाएगा और इस पंद्रह चक्कर में ये ट्रैक किया करेगा कि धरती पर कौन-कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जहां से मीथेन का उत्सर्जन ज्यादा से ज्यादा हो रहा है। मीथेन का उत्सर्जन ज्यादा हो रहा है यानी ग्रीन हाउस गैसें वहां पर ज्यादा आ रही हैं, तो वो उस पर कैसे कंट्रोल लाया जाए, क्योंकि वो एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो ये बता रहे हैं इनके अनुसार, स्पेस एक्स के अनुसार, कि ये एनवायरनमेंट के लिए आने वाले समय में ये क्रांति लाएगी ये सैटेलाइट, ये क्योंकि ये निगरानी करेगी कि कौन कितना मीथेन का उत्सर्जन कर रहा है, कहाँ से कितना ग्रीन हाउस गैसें निकल रही हैं, किस फैक्ट्री से, किस जगह से। तो ये दुनिया भर में या कहें कि पृथ्वी भर पर 300 ऐसे टारगेट्स को अपना सेलेक्ट करेगा, उन 300 टारगेट को ये निगरानी में रखेगा, दिन भर में 15 बार पृथ्वी का चक्कर लगाएगा। तो मीथेन सेट पर्यावरण निगरानी के लिए है और स्पेस एक्स ने इसे लॉन्च किया हुआ है। ये बात ध्यान रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्पेस एक्स के बारे में अगर बात करें तो आप जानते हो 2002 में इसकी स्थापना हुई थी और एलन मस्क जो हैं, एलन मस्क जो हैं ये इसके संस्थापक हैं और वर्तमान में सीईओ भी हैं, ठीक है। इस, और एलन मस्क आपको पता होगा अभी रिसेंटली ये दूसरे नंबर पर खिसके हुए हैं दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों में। जेफ बेजोस अमेजन के मालिक, वो टॉप पर आ गए हैं। एलन मस्क के बारे में अगर बात करें तो ये टेस्ला के भी मालिक हैं, ट्विटर जिसका नाम अब एक्स हो गया इसके भी मालिक हैं। इसके अलावा स्पेस एक्स और the boring company, hyperloop, hyperloop, ठीक है ना, बहुत सारी कंपनियों के मालिक हैं। आगे बात करें तो भैया अपना भी ऑफर स्टार्ट ही हो गया है। महाशिवरात्रि पर 80% का डिस्काउंट दिया जा रहा है mjt के वीडियो कोर्सेज पर। mjt का अगर जिनको जिनको वीडियो कोर्स लेना है, ठीक है ना, अपना जिसमें मैंने पढ़ाया हुआ है सब कुछ, ठीक है, तो वो वीडियो कोर्स लेने का एक बहुत ही सुनहरा मौका है आपके लिए। आपको सिर्फ 80 कूपन कोड यूज करना है या फिर सिंपली व्हाट्सएप कर देना है। डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का नंबर है, वहां से व्हाट्सएप कर देना, आपको पूरा पूरा सहयोग किया जाएगा, बताया जाएगा प्रोसेस कैसे लेना है।
बहुत सारे कोर्सेज बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पर, मतलब इतने प्राइस में आपको कहीं पर भी और नहीं मिलने वाला है। ऐसे प्राइसेस पर और इतना हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ आपको यहाँ पर बैचेस प्रोवाइड किए जाते हैं mjt education में। देखो ये ऑफर्स वगैरह कभी-कभी आते हैं तो इनका आप पूरा पूरा फ़ायदा उठाइए। 80% का डिस्काउंट आपको ई बुक्स में भी दिया जा रहा है और वीडियो कोर्सेज में भी दिया जा रहा है। तो आप mjt ऐप में जाइए और जा करके देखिए उसमें कौन सा कोर्स है जो आपके एग्जाम के लायक है, आप एग्जाम के लिए उसको प्रिपेयर कर सकते हो। बहुत सारे वीडियो कोर्सेज हैं तो आप उनमें से सेलेक्ट कर सकते हो। मैं आपको रिकमेंड करूंगा जीएस सफलता 3.0 बैच लेने का। आप जा करके उसको चेक कीजिएगा, डेमो वगैरह भी सबके अवेलेबल हैं, जा करके डेमो भी आप बाकायदे देख सकते हैं, कैसी पीडीएफ मिलती है, कैसी वीडियो मिलती है, सारा कुछ उसमें है दिया गया। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने किसानों की भंडारण सुविधा को आसान बनाने के लिए ई किसान उपज निधि लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों पीयूष गोयल जी ने, पीयूष गोयल साहब ने, कॉमर्स मिनिस्टर हैं, इन्होंने ई किसान उपज निधि लॉन्च किया है। किस लिए, किस पर्पज से लॉन्च किया है? तो किसानों की भंडारण सुविधा को आसान बनाने के लिए, स्टोरेज कैपेसिटी को आसान बनाने के लिए इन्होंने लॉन्च किया है। यहाँ पर देखिए, government launches gateway to facilitate post harvest financing for farmers. तो इससे क्या होगा, किसान जब उत्पादन करते थे, उत्पादन करने के लिए जब सरकारी गोदाम में, सरकारी गोदामों में जाते थे अपना माल बेचने के लिए, तो गोदाम वाले कहते थे नहीं नहीं हमारे पास पहले से भंडारण है, पूरा पूरा भरा हुआ है, हमारे पास जगह नहीं है, हम आपका खरीद नहीं पाएंगे। तो किसानों को मजबूरन जाना पड़ता था मार्केट में बेचने। मार्केट में बेचने जाते थे तो जो साहूकार से बेचते थे वो साहूकार क्या कहता था कि भाई हम तो इतने रेट मिलेंगे, आपको देना हो तो, तो नहीं तो अपने घर रख करके सड़ाओ उसको, है ना। तो इसी में, इसी बात को लेकर के विरोध हो रहा था, इसी को लेकर के एमएसपी की बात को लेकर के आंदोलन समय समय पर चलता रहता है। आप देखे भी हो, अभी भी फिर से एक बार हुआ था, क्योंकि सरकार ने जब वादा किया था तो वो वादा अभी तक पूरा नहीं हुआ था, इस वजह से अभी किसान फिर से सड़क पर उतर आए थे। तो यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर पीयूष गोयल जी ने ये कहा है कि भंडारण सुविधा को आसान बनाने के लिए एक ई किसान उपज निधि लॉन्च कर रहे हैं। ये एक ऐसे निधि होगी, पोर्टल होगा, और इसके तहत किसानों को अपनी उपज सस्ती दरों पर बेचने से रोका जाएगा। मतलब वो सस्ती दरों पर जो बेचने को मजबूर हो जाते थे वो नहीं करेंगे। साथ ही साथ जब वो गोडाउन में जाते हैं देने तो उनको सिक्योरिटी मनी जमा करनी होती है। वो सिक्योरिटी मनी 3% होती थी, वो 3% भी घटा करके अब 1% कर दिया गया है। यानी कि 1% सिक्योरिटी मनी जमा करके कि वो अपना वहां रख पाएंगे और किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य मिल पाएगा, ठीक है। और एमएसपी, एमएसपी मैं फिर से बता दे रहा हूँ, वैसे तो मैं आपको कई बार बता चुका हूँ वीडियोस में। एमएसपी यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ये वो प्राइस होता है कि जो किसानों को इंश्योर करता है कि भाई कोई ना खरीदे तो हम तो इतने में खरीद ही लेंगे, ठीक है ना। जैसे मान लो गेहूं का उत्पादन हुआ तो गेहूं का उत्पादन वो कर रहा है किसान, तो उसको एक इंश्योरिटी होनी चाहिए ना कि भाई हम इतना इसमें लगा रहे हैं खेतों में, तो अगर जब इसका गेहूं बिकेगा हमारा तो कम से कम इतने रुपए में तो बिकेगा ही, है ना। तो यहाँ पर सरकार जो है वो एमएसपी देती है, मतलब सरकार ये कहती है कि आप किसान हो, अन्नदाता हो, आप अनाज का उत्पादन करो, कोई नहीं लिया आपका, तो एक मिनिमम एक फिक्स प्राइस होता है, उस प्राइस में हम तो आपका ले ही लेंगे, और ज़्यादा में है तो ज़्यादा में आप जहाँ बेच पाओ बेचो, अच्छी बात है, कम से कम में दाम में इतने में सरकार लेती थी। लेकिन बाद में जो ग्राउंड लेवल पर रियलिटी है वो क्यों नहीं लेते थे वो मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया। कहते थे कि हमारे यहाँ गोडाउन भरा पड़ा है तो हम और नहीं ले सकते हैं, है ना। तो ये बात होती थी। आगे, हाल ही में केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर जी ने किस गेम्स के पदक विजेताओं को सरकारी नौकरियों के लिए पात्र घोषित किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर जी ने यह कहा है कि Khelo India youth game, Khelo India university games और खेलो इंडिया पैरा गेम्स, इन सभी गेम्स के यानी कि खेलो इंडिया गेम्स के जितने भी इवेंट्स होते हैं, अभी तो देखो खेलो इंडिया पैरा गेम्स भी शुरू हुआ है और खेलो इंडिया विंटर गेम्स भी होता है, देखिए ये भी है, और यूनिवर्सिटी गेम होता है, यूथ गेम होता है, ये खेलो इंडिया के द्वारा कराए जाते हैं। इन सभी गेम्स के जो पदक विजेता हैं उन पदक विजेताओं को एलिजिबल कर दिया गया है फॉर द गवर्नमेंट जॉब्स, सरकारी नौकरियों के लिए वो एलिजिबल होंगे। अब इसका ये बिल्कुल कतई मतलब नहीं है कि उनको सरकारी नौकरी मिल जाएगी, है ना, ये मत समझना, क्योंकि अब अगर ऐसा होने लगेगा तो फिर बाकी लोग जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उनको कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि उतनी तो वैकेंसी ही नहीं आती जितने खिलाड़ी निकल आते हैं। क्योंकि इवेंट भी देखो चार इवेंट हो रहे हैं और साल भर में चार इवेंट हो रहे हैं हर साल, है ना, और उसमें से हजार हजार को सेलेक्ट किया जाता है। तो यहाँ पर देखो इन्होंने ये कहा है कि एलिजिबल हैं ये, now eligible for government job. अब इसको समझो, इसको लाने का मतलब क्या था। होता क्या है, कोई खिलाड़ी होता है कि जब वो पूरा पूरा अपने आप को खेल में झोंक देता है, तो खेल में झोंक देता है, मान लो इलेवेंथ में है, ट्वेल्थ में या यूनिवर्सिटी में गया हुआ है, अभी कॉलेज में गया हुआ है, तो वो टाइम उसका बहुमूल्य समय होता है पढ़ाई को भी देने का, बहुमूल्य समय होता है खेल को भी देने का। अगर वो खेल में जाता है मान लो, तो खेल में गया और अच्छा प्रदर्शन किया मान लो, चलो ठीक है, इसमें खेलो इंडिया गेम्स में तो मिल गया, चलो पाँच साल का मौका मिल गया। आगे वो अच्छा नहीं कर पाया मान लो, आगे कंपटीशन ज़्यादा हो गया, उसका करियर वहीं से ड्रॉप डाउन होना शुरू हो जाता है, क्योंकि भाई रेस है, लगातार लगी रहती है। तो ऐसे में अब वो क्या करे, क्योंकि पाँच साल बाद तो फिर खत्म मामला। ऐसे ही है समझो जैसे कि आप क्रिकेट का कैरियर, क्रिकेट करियर भी एक निश्चित ही होता है ना, अट्ठाईस साल, तीस साल, पैंतीस साल तक खेलोगे, उसके बाद रिटायर, फिर बाकी की जिंदगी क्या करोगे। तो ऐसे में बाकी की जिंदगी के लिए, क्योंकि जब आपको पढ़ना था तब तो आपने पढ़ा नहीं, तब आप खेल में गए थे खेलने, तो आप एलिजिबल नहीं हो पाए, कंपटीशन को नहीं फाइट कर पाओगे। ऐसे में सरकार ने ये क्या किया कि इनको ये कर दिया कि भाई आप अगर खेल रहे हो तो आप एलिजिबल हो, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मतलब जब खेलते समय आपने डिग्री नहीं ली या डिप्लोमा नहीं लिया तो कोई दिक्कत नहीं है, खेलो इंडिया गेम्स में आप मेडल जीते हो तो यही आपका डिग्री डिप्लोमा है, आप एलिजिबल हो। बात समझ में आई? चलो, तो इसीलिए ये कि मतलब अगर बाद में आपका कोई नहीं चला आगे तब भी आप एलिजिबल हो, तब आप फॉर्म भर करके कर सकोगे। और आगे आने वाले टाइम पे कुछ परसेंटेज भी सरकारों के हिसाब से, राज्य सरकारों के हिसाब से हिसाब से अलग-अलग मिलता है खेलों का, खेल कोटा, तो उस पर भी मिल जाता है फायदा, है ना। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो बाकी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। खेल मंत्री हैं अनुराग सिंह ठाकुर जी।
और अभी मैंने ये भी बताया था खेलो इंडिया जो विंटर गेम्स है वो तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख में आयोजित हुआ। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम है जो गुवाहाटी में हुआ और बाकी के आठ पूर्वोत्तर राज्यों में हुआ, ये भी ध्यान रखना है। इसके अलावा खेलो इंडिया यूथ गेम जो हुआ था वो तमिलनाडु में हुआ था। क्लियर है जी? चलिए अगला, ये खेलो इंडिया गेम्स के बारे में जानकारी है। युवा एथलीट को अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं के लिए तैयार करना इसका उद्देश्य होता है। आठ वर्षों के लिए जो टॉप वन थाउजेंड प्रतिभागी होते हैं, जो सिल्वर या गोल्ड जीते रहते हैं, टॉप वन थाउजेंड को उठाया जाता है और पांच लाख की वार्षिक उनकी वित्तीय सहायता की जाती है। पांच पांच लाख आठ साल तक मिलते हैं, ठीक है। चलो, जिससे वो बेहतर कोच हायर कर सके, बेहतर स्टेडियम में अपना एडमिशन करा सके और ओलंपिक्स जैसे गेम्स के लिए तैयार कर सके अपने आप को। क्रिसिल की रेटिंग के अनुसार वित्तीय वर्ष 2025 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी रहेगी? तो देखो क्रिसिल ने भी अपना अनुमान बताया है। क्रिसिल ने अपना अनुमान क्या बताया है? तो देखो क्रिसिल ने भी अपना अनुमान बताया है 2024-25 के लिए, फाइनेंशियल ईयर के लिए इसने अपना 6.8% का अनुमान बताया है। यहाँ पर देखिए India GDP growth rate likely to moderate to 6.8% in financial year 2025। Financial year क्या होता है ये सब मैं आपको बता ही चुका हूँ पिछली क्लासेस में। देखो कुछ चीजें आज बताऊंगा तो कुछ चीजें कल बताऊंगा, कुछ चीजें परसों बताऊंगा, इसीलिए आपको रेगुलर देखना है। अगर आप संपूर्ण नॉलेज चाहते हो तो रेगुलर वीडियो को देखते रहो, को आपको रोज कुछ ना कुछ जानकारी मिलेगी, अच्छी जानकारी मिलेगी, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर इन्होंने ये बताया हुआ है कि 2023-24 में तो 7.6%, लेकिन 2024-25 में यानी अगला वाला जो फाइनेंशियल ईयर होगा उसमें 6.8% की ग्रोथ रेट रहेगी। ये क्रिसिल का मानना है। इसके अलावा इनके जो एमडी और सीईओ हैं, इनका नाम याद रखना अमीश मेहता। इन्होंने एक और अनुमान प्रेडिक्ट किया है कि अगले आने वाले सात सालों में भारत की जीडीपी जो है वो सॉरी पांच ट्रिलियन यानी कि पांच अरब डॉलर क्रॉस कर जाएगी। ये भी एक फैक्ट है, याद रख सकते हैं आप। और ये बाकी की रेटिंग एजेंसियों के द्वारा जारी किए गए उनके अनुमान हैं जो समय समय पर मैं आपका रिवीजन कराता रहता हूँ। तो ये थे टॉप टेन Current affairs के क्वेश्चंस आज के दिन से। आप mjt ऐप पर जाकर के 80% इस ऑफर का फायदा उठाइए महाशिवरात्रि का। और कोई भी अगर डाउट है, कोई भी अगर सजेशन चाहिए, डेमो देखना है, डेमो नहीं देख पा रहे हो, लॉगिन नहीं हो रहा, कुछ भी प्रॉब्लम है, व्हाट्सएप का नंबर जो दिया गया है उस पर आप संपर्क कर सकते हो, ठीक है ना। बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। कल मैंने पूछा था गणतंत्रात्मक प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता, बंधुता का आदर्श कहाँ से लिया गया है, तो फ्रांस से लिया गया है। दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति जेफ बेजोस निम्न में से किस कंपनी के संस्थापक है, तो अमेजन के ये संस्थापक है। इसके अलावा आज आपको क्या बताना है, हंगरी की मुद्रा क्या है। हंगरी एक कंट्री है, मैंने कल आपको दिखाया था। इसकी मुद्रा बताइए। भारत की पहली मेट्रो सेवा कोलकाता मेट्रो की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, इसकी पीडीएफ आपको भेजी जाएगी। वन लाइनर आपको व्हाट्सएप चैनल पर भेजा जाता है, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट बॉक्स में भी मैं पिन कर दूंगा। मैं मिलूंगा आपसे अगले दिन की क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।